Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो उम्मीद करता हूं लास्ट लेक्चर आप लोगों ने देख लिया होगा। क्या टॉपिक पढ़ रहे थे हम लोग? Drugs acting on central nervous system, जो दवाइयां हमारे दिमाग पे असर करती हैं, है ना। लेक्चर नंबर थर्ड है। ओके, एंटीसाइकोटिक, दिमाग के जिसे हम कहते हैं ना पागलपन से चीजें जो जुड़ी होती हैं उनके बारे में बात करेंगे। और इसको दो पार्ट में तोड़ना पड़ा है। टोटल इसके अंदर सेवन ड्रग्स हैं। एक ही लेक्चर में सात ड्रग्स कवर करता तो लेक्चर करीब एक डेढ़ पौने दो घंटे का हो जाता, ठीक है। तो मैंने क्या किया, इसको छोटा करने के लिए तीन ड्रग्स यहां कवर कर रहा हूं और चार ड्रग्स नेक्स्ट में कवर कर दूंगा। उसमें क्या है, दो पार्ट में ये चैप्टर छोटा छोटा हो जाएगा और इजी अच्छा लगेगा देखने में, ठीक है ना। पढ़ने में आसानी लगेगी, हाँ हमें आधा घंटे का ही लेक्चर देखना है। क्लियर है? चलें स्टार्ट करें antipsychotics. आओ तो देखते हैं एंटीसाइकोटिक। साइको शब्द सुना होगा तुम लोगों ने, हम कहते हैं यार वो साइको है। साइको से हम लोग कई बार बोल देते हैं कि पागल है ना, पागल टाइप से चीजें जुड़ी होती हैं, पागल है वो। तो यहाँ पर जो पागलपन है, कई बार हम लोग कहते हैं घुसा रहता है दिमाग, मतलब कोई ना किसी काम को जुनून करता है तो हम लोग कहते हैं साइको यार वो तो ऐसा ऐसा करता है। खैर वो जुनून होता है, वो जुनून होता है। लेकिन एक साइकोनेस ऐसी होती है कि आदमी का बिहेवियर समझ में नहीं आता है या उसके बिहेवियर से किसी को नुकसान हो सकता है। समझते हैं बातों को। तो एंटीसाइकोटिक में सबसे पहले हम लोग देखेंगे कुछ माइंड नर्चरिंग पॉइंट। कैसे पॉइंट्स हैं ये? Mind nurturing points. तो माइंड नर्चरिंग पॉइंट्स मतलब समझ रहे होगे आप, ऐसे पॉइंट्स जो तुम्हारे दिमाग को नर्चर करेंगे। इस टॉपिक को पढ़ने के लिए हमें ये सारे शब्द आने चाहिए क्योंकि यही सारे वर्ड बार-बार आएंगे। क्या होता है साइकोसिस? मतलब मनोविकृति, दिमाग का कोई विकार, कोई दिमाग की दिक्कत, मनोविकार कह लें या पागलपन कह लें, ठीक है ना। साइकोसिस सबसे अब ये समझोगे। न्यूरोलेप्टिक वर्ड आएगा इसमें बार बार। Drugs that reduce nervous tension, हमारी नसों पर जो टेंशन है, खिंचाव आ रहा है, दिमाग में बहुत जोर दे रहे हैं हम लोग, ठीक है ना, उनके उन टेंशन को कम करने वाले ड्रग्स को हम लोग क्या कहते हैं? न्यूरोलेप्टिक, ठीक है। बाय डिप्रेसिंग नर्व फंक्शन, क्या करता है ये? नर्व फंक्शन को डिप्रेस कर रहा है। नेक्स्ट आते हैं एक word psychotropic, drugs that affect mental state. ऐसे ड्रग्स जो हमारी मेंटल स्टेट को असर कर सकते हैं, असर डाल सकते हैं, ऐसे ड्रग्स को हम लोग क्या कहते हैं? साइकोट्रॉपिक बोल देते हैं। डिल्यूजन वर्ड आएगा बार बार एक, जिसको हम, जिसका मतलब क्या होता है? भ्रम। भ्रम की स्थिति, कोई है कोई है बट होता नहीं है, जब देखता है तो वहां उसे कुछ नहीं दिखाई पड़ेगा। देखो दोनों बहुत सारी चीजें भ्रम और हेलुसिनेशन दोनों में थोड़ा सा अंतर है। भ्रम में हमें क्या एहसास होगा कि कोई है, हमारे कोई आसपास है, बट हमको दिखेगा नहीं, वो भ्रम हो रहा है। हेलुसिनेशन उल्टा है, हम सामने इमेजिन कर लेंगे, है ना, मैं इमेजिन कर लूंगा तुम लोग मेरे को देख रहे हो, लेकिन नहीं, मैं इमेजिन कर लूं मेरे सामने बैठे हो तुम लोग और मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूं, बिल्कुल इमेजिन रियल मान के चल रहा हूं। That is called hallucination. जो चीज सामने नहीं है उसको इमेजिन करना और रियल मान लेना, है ना, सामने कोई चीज नहीं है उसको बिल्कुल रियल मान लेना कि अरे ये तो है ही सामने। दूसरा कहेगा यहाँ कुछ नहीं, तुम कहोगे वो पागल है, तुम पागल हो, मुझे दिखाई दे रही है, तुमको दिखाई नहीं दे रही है। इस चीज को हम लोग क्या कहते हैं, हेलुसिनेट करना। पैरोनिया, व्यक्ति को अपनी योग्यता, पैरोनिया का मतलब क्या समझना जरा, व्यक्ति को अपनी योग्यता, प्रभुता, पद की वरिष्ठता या निरंतर यातना का भ्रम होता रहता है। आदमी लगातार क्या सोचेगा कि मैं बहुत ज्यादा योग्य हूं, मुझसे बड़ा योग्य कोई है ही नहीं, या हर जगह मेरा ही वर्चस्व है, ठीक है, या मैं सबसे ऊंचे पद पर हूं, या लगातार यातना, ऐसा लगेगा कि मेरे को लगातार प्रताड़ित किया जा रहा है, बट हो नहीं रहा होता है वो, उसको लगातार ऐसे किसी भ्रम में है, वो लगातार किसी भ्रम में है, तो हम कह रहे हैं वो पैरोनिया कहलाएगा। डिसऑर्डर्ड थॉट्स, ऐसे थॉट्स जो ऑर्डर्ड नहीं है, मतलब जो हम सोचते हैं उसमें तालमेल नहीं है, हम क्या सोच रहे हैं क्या बोल रहे हैं नहीं पता हमें। सीजोफ्रेनिया, ये वर्ड पहले भी डिस्कस कर चुका हूं, असामान्य सामाजिक व्यवहार तथा वास्तविक को पहचान पाने में असमर्थता। रियलिटी सामने है, हमें दिख रहा है कि हाँ दिन है, हम नहीं मानना चाह रहे दिन है, सामने एक बंदा बैठा मानना नहीं चाह रहा, नहीं बंदा बैठा, हम तो कुछ और मान के चलेंगे, दिमाग मानना नहीं चाह रहा है, ठीक है ना, तो वास्तविकता को नहीं पहचान पा रहे हैं। बाइपोलर डिसऑर्डर, बाई मतलब क्या होता है, दो, पोलर दो पोलैरिटी। रोगी की मनोदशा दो विपरीत अवस्था में बदलती रहती है, एक पल में खुश एक पल में रोएगा, एक पल में खुश एक पल में रोएगा, लगातार दो थिंक है ना, एक पल में सोचेगा बहुत खुश मेरे पास सब कुछ है, एक पल सोचेगा मेरे पास कुछ नहीं, तुरंत रोने लगेगा। That is your bipolar disorder. बात समझ में आ रही है? तो इस सारे वर्ड एक बार पॉज करके अच्छे से देखते रहना और लिख लो इसको एक कॉपी पे, और जब आगे वीडियो चलेगा बार बार ये वर्ड आएंगे तो खटाक से जहां ये वर्ड आएगा, बार बार मैं इनको एक्सप्लेन नहीं करूंगा, खटाक से अच्छा इसका मतलब ये है, इसको देखते हुए आगे बढ़ना। पॉज करो, इस सारे वर्ड के मीनिंग लिख लो या इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो। चलते हैं आगे। अब बात करते हैं antipsychotics जो पढ़ने जा रहे हैं आखिर हैं क्या। Also known as neuroleptics, word समझाया मैंने अभी क्या होता है, इनको हम न्यूरोलेप्टिक्स भी कहते हैं। Are class of psychotropic medication primarily used to manage psychosis. Antipsychotic का सबसे बड़ा काम क्या है, साइकोसिस को ट्रीट करना, जिसके अंदर डिल्यूजन, हेलुसिनेशन, पैरोनिया और डिसऑर्डर थॉट, जितनी सारी चीजें गिनाई मैंने वो सारी चीजें यहाँ के इसके अंदर आ रही हैं। प्रिंसिपली इन सीजोफ्रेनिया, सीजोफ्रेनिया पता है एक तरह से लास्ट स्टेज आ जाती है, आप वास्तविकता मानना नहीं चाह रहे हैं, But also in a range of other psychotic disorder. कुछ और भी साइकोटिक डिसऑर्डर है उसमें भी ये काम करता है। They are also the, they are also the mainstay together with mood stabiliser. ये मूड को भी स्टेबलाइज करते हैं, ठीक है ना, in the treatment of bipolar disorder. तो ठीक है, इसको क्या कर सकते हो आप अपनी लैंग्वेज में बना के लिख सकते हो। थोड़ी सी लैंग्वेज टफ लग रही है अगर, किस एंटीसाइकोटिक ड्रग्स वो होते हैं, जितनी चीजें मैंने यहाँ पीछे गिनाई हैं इनका नाम लिखते हुए कि इन सब चीज़ों में हम लोग ट्रीट करने के लिए इसको थोड़ा सा अपनी लैंग्वेज में बना करके लिख सकते हो। बात समझ में आ गई? एक जनरल व्यू आ जाएगा कि हाँ antipsychotics क्या होते हैं। जैसे ही आप इतने अच्छे अच्छे वर्ड्स का नाम लिखोगे, टीचर एग्जाम में देखते ही खुश हो जाएगा कि अच्छा बच्चा सब जानता है और अच्छे नंबर तुमको मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। क्लासिफिकेशन अपने कोर्स में है, तो देखो क्लासिफिकेशन हर बार कई बार कई तरीकों से हो सकता है। यहां पर हम लोग क्लासिफिकेशन कर रहे हैं अगेन दो तरीके से। यहां पर इसका क्लासिफिकेशन हो रहा है फर्स्ट जनरेशन ड्रग्स और सेकंड जनरेशन ड्रग्स। क्या अंतर है दोनों में, फर्स्ट जनरेशन और सेकंड जनरेशन? फर्स्ट जनरेशन को फर्दर दो पार्ट में तोड़ा गया है, लो पोटेंसी जिनकी क्षमता कम है और हाई पोटेंसी जिनकी क्षमता ज्यादा है। तो लो पोटेंसी में कौन कौन आते हैं? chlorpromazine, थायोरिडाजीन, ठीक है ना। हाई पोटेंसी में क्या है? Fluphenazine, haloperidol, loxapine, pimozide, prochlorperazine, thiothixene, trifluoperazine. Second generation में कौन कौन आ जाएगा? Aripiprazole, asenapine, clozapine, hopridone, lurasidone, olanzapine, quetiapine, paliperidone, risperidone और जिप्रेसिडोन, ठीक है ना। थोड़ा सा नाम लेने में दिक्कत होती है, कोई बात नहीं, इसको आप क्या करोगे दो तीन बार पढ़ पढ़ के देखोगे तो नाम अपने आप आने स्टार्ट हो जाएंगे। क्लियर है? तो यहां पर देखो हमने फर्स्ट जनरेशन और सेकंड जनरेशन। अच्छा क्या है ये फर्स्ट जनरेशन और सेकंड जनरेशन, तो यहां पर अभी हम इसको डिस्कस करेंगे। एक्चुअली ये है एक तरह से हम लोग कह सकते हैं ये जो है तुम्हारा mode of action. Mode of action के बेस पे हमने क्या कर दिया, क्लासिफाई, क्लासिफाई कर दिया। कैसे मोड ऑफ एक्शन, आओ समझते हैं। तो जो फर्स्ट जनरेशन antipsychotic ड्रग्स थे मेरे पास, जो फर्स्ट जनरेशन antipsychotic ड्रग्स है मेरे पास, ये क्या करते हैं, डी टू एंटागोनिस्ट हैं। डोपामाइन, हमारी बॉडी में एक केमिकल होता है डोपामाइन, ठीक है ना। जब ये बहुत ज्यादा निकल जाता है, निकलना चाहिए थोड़ा बहुत मात्रा में कि हमें खुश रहे, हमारे पास खुशियां होनी चाहिए। जब बहुत ज्यादा मात्रा में निकलेगा तो क्या करता है, पागलपन, साइकोसिस वाली बातें हमारे साथ होने लगती हैं। तो ये होता क्या है, ये जो फर्स्ट जनरेशन ड्रग है ये डी टू जिस रिसेप्टर पे, मतलब कि ये देखो ऐसा होता है बच्चों, हमारी बॉडी में सीन क्या चलता है, मान लो केमिकल निकला, और जब केमिकल निकलेगा तो आगे जा करके इसका एक तरह से मान लो रिसेप्टर होगा। रिसेप्टर समझते हो, एक तरह से इसको पकड़ने वाला कि अच्छा ये केमिकल आकर के यहाँ पे जुड़ जाएगा, और जैसे इस केमिकल्स, मतलब इसको ऐसे समझ सकते हैं, रिसेप्टर प्रोटीन के बने होते हैं, ठीक है, इस टाइप से, ठीक है। केमिकल्स आएगा यहाँ टच करेगा, उसके हिसाब से रिसेप्टर ने इसे रिसीव किया, अच्छा ये वाला केमिकल आ गया है, उसके हिसाब से हमारी बॉडी एक्ट करना या हमारे सेल्स उस हिसाब से एक्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। तो होता क्या है, ये फर्स्ट जनरेशन के ड्रग हैं, जो ये फर्स्ट जनरेशन ड्रग हैं, ये यहाँ पर आके बैठ जाएंगे और इस केमिकल को इससे टच होने नहीं देंगे, ब्लॉक कर दिया इसको। क्या कर दिया, ब्लॉक कर दिया। तो आर डोपामाइन एंटागोनिस्ट, एंटागोनिस्ट मतलब जो उसका विरोध करे, एंड लिख लो, एंटागोनिस्ट का मतलब जो विरोध करे, उसका अपोज करे। तो ये डोपामाइन का विरोध करते हैं, अपोज करते हैं, and are associated with higher risk of EPS. इनके साथ एक दिक्कत और है, ठीक है ना, क्या होता है, एक्स्ट्रा पिरामिडल सिम्टम। ये क्या होता है, मतलब कुछ, अ, एडिशनल सिम्टम्स और जुड़ जाते हैं। क्या होता है एक्स्ट्रा पिरामिडल सिम्टम, कि हमारी बॉडी के साथ क्या होने लगता है, कुछ और चीज़ें होने लगेंगी, हमारी बॉडी में कुछ और साइकोलॉजिकल, कुछ और डिसऑर्डर्स होने लगते हैं। कारण क्या है, डोपामाइन ब्लॉक हो जाएगा तो ऑब्वियस ही बात है, जो जिस चीज़, जो चीज़ हमें एक डोपामाइन का खास लेवल चाहिए हमारी बॉडी को खुश रहने के लिए, अगर वो लेवल भी ब्लॉक हो गया तो हम हो सकता है अलग तरह के डिप्रेशन में चले जाएं। तो इसके कुछ अलग टाइप के सिम्टम्स स्टार्ट हो जाते हैं, जिसको हम कंबाइनली क्या बोल देते हैं, ईपीएस बोल देते हैं। दूसरी चीज़, अब ये डोपामाइन क्या है उसके बारे में बात बता रहा है। Dopamine is a type of neurotransmitter, your body makes it and your nervous system use it. तुम्हारी बॉडी इसको बनाती है and your nervous system use, तुम्हारा नर्वस सिस्टम इसको यूज करता है to send messages between nerve cells, ठीक है ना, एक तरह से नर्व सेल्स के बीच में मैसेजेस को ट्रांसफर करने में हेल्प करता है ये। That's why it's sometime called chemical messenger, इसको हम लोग केमिकल मैसेंजर भी कह रहे हैं। Dopamine play a role in how we feel pleasure. देखो हम कैसे खुश रहेंगे इसके लिए डोपामाइन रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन तादाद से ज़्यादा निकल आएगा और तादाद से ज़्यादा खुशी हो जाएगी तो पागलपन छाएगा। बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। तो फर्स्ट जनरेशन एंटीसाइकोटिक मतलब ऐसे ड्रग्स जो इस डोपामाइन को ब्लॉक करेंगे, सीधी सी बात है। तो मोड ऑफ एक्शन के ऊपर आ गई सारी कहानी। ये सारी बातें बच्चों नॉलेज के लिए हैं, कोर्स में नहीं है। समझना है इसको कि हम लोग यहाँ पे क्लासिफिकेशन कर रहे हैं, मोड ऑफ एक्शन से क्या मतलब है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं second generation antipsychotics. Second generation, generation antipsychotics are five H two A, ठीक है, या डी टू एंटागोनिस्ट होते हैं। डी टू भी हो सकते हैं, लेकिन साथ साथ में क्या हो सकते हैं, फाइव एच टी टू ए भी हो सकते हैं, ठीक है ना। इनके साथ जो ईपीएस वाली प्रॉब्लम थी ये कहीं ना कहीं कुछ हद तक थोड़ी सी कम रहती है सेकंड जनरेशन की ड्रग्स के साथ, इसलिए इनको बेटर माना जाता है। अब ये फाइव एच टी टू ए क्या बला है, आओ देखते हैं। ये जो एक तरह के ये भी क्या है, रिसेप्टर्स ही हैं। These are also what, receptor होते हैं किसके लिए, सीरोटोनिन नाम के केमिकल जो हमारी बॉडी से निकलता है उसको रिसीव करेंगे। सीरोटोनिन करता क्या है, serotonin is the key hormone, hormone है डैट स्टेबलाइजेस आवर मूड, हमारे मूड को ठीक करता है एक तरह से। हम बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में जा रहे हैं हमारी बॉडी क्या निकालना शुरू करेगी, सीरोटोनिन को निकालना शुरू कर देगी। इससे क्या होता है, हमारा मूड तुरंत क्या होता है, नॉर्मल होता है। फीलिंग्स ऑफ वेलबींग, हम जो अपने आप को बड़ा सुकून फील करते हैं, कई बार सोचते हैं आहा मजा आ गया, उस टाइम पे हमारी बॉडी में सीरोटोनिन थोड़ा सा अच्छे लेवल पे होता है, ठीक है ना। यानी कि सारी जो खुशियों वाली चीजें हैं and happiness, this hormone impact your entire body, हमारी पूरी बॉडी पर असर डालता है ये। It enables brain cell and other nervous system cells to communicate with each other. Brain cells, जो ब्रेन के अंदर सेल्स पाए जाते हैं और जो नर्व सेल्स हैं उनको आपस में वार्तालाप करवाता है ये केमिकली। वार्तालाप करवाने का मतलब केमिकली, केमिकली एक दूसरे को समझते हैं लोग कि इस क्या करना चाहते हैं। Serotonin also help with sleeping, eating and digestion. तो सीरोटोनिन एक तरह से कई सारे काम करता है, लेकिन इसकी तादाद अगर बढ़ जाए, देखो किसी भी चीज की तादाद बढ़ा दी जाए तो कहीं ना कहीं नुकसानदायक होता है, ठीक है ना। तो क्या लिखा हुआ है, the five H T two A receptor is a cell surface receptor, cell के ऊपर पाया जाता है। Five H T is a short form of five hydroxy tryptamine. तो सीधी सी बात है, सेल के ऊपर पाया जाता है, जैसी बॉडी में हार्मोन लेवल बढ़ेंगे सीरोटोनिन बढ़ेगा, सेल के ऊपर मौजूद जो रिसेप्टर होगा वो इस हार्मोन को रिसीव कर लेगा और हमारे सेल से वैसा काम करवाने लगेगा, वैसे केमिकल और बनवाने लगेगा, हम लोग को खुश करेगा। लेकिन तादाद से ज़्यादा खुशी कर देगा तो पागलपन छाएगा। बात समझ में आ रही है? चलो आगे चलते हैं। क्लियर है? तो ये नॉलेज के लिए था कि ये नॉलेज के लिए क्यों जरूरी है, क्योंकि यहाँ पे दो टर्म आ गए, फर्स्ट जनरेशन और सेकंड जनरेशन। तो ये समझना जरूरी है कि आखिरकार ये फर्स्ट जनरेशन और सेकंड जनरेशन का मतलब क्या है। Okay, classification on the basis of source. Source के हिसाब से क्लासिफाई करें तो जिनके अंदर फिनोथायाजीन्स पाए जाएंगे, जिनके अंदर ब्यूटायरोफिन फिनॉन्स पाए जाएंगे, जिनके अंदर थियोजेंथीन्स पाए जाएंगे, कुछ और हेट्रोसाइक्लिक होंगे, कुछ एटिपिकल एंटीसाइकोटिक होंगे। तो सोर्स किसके अंदर कौन सा ग्रुप पाया जा रहा है उसके हिसाब से हम लोग इसको क्या कर देते हैं, क्लासिफाई कर देते हैं। फिनोथायाजीन्स में भी अगर साइड चेन एलिफेटिक है, स्ट्रेट चेन है, उसमें chlorpromazine, ट्राइफ्लूप्रोमाजीन, ठीक है, पिप्रिडीन है अगर साइड चेन तो थायोरिडाजीन, पिप्राजीन है साइड चेन अगर तो फ्लूफिनाजीन के नाम से पहचाने जाते हैं। पिप्राजीन, पेप्टिडीन, इनके स्ट्रक्चर अलग अलग से अभी याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना, अभी स्ट्रक्चर में समझा दूंगा मैं कौन सी चीज को क्या कहते हैं, ठीक है ना। एलिफेटिक का मतलब होता है स्ट्रेट, है ना, एलिफेटिक का मतलब जो स्ट्रेट चेन जैसे रहती है हमारे पास, इसको हम लोग क्या कहते हैं, एलिफेटिक कहते हैं। अगर स्ट्रेट चेन जुड़ी हुई है तो उनका अलग नाम पड़ जाएगा, किसी के अंदर पेप्रिडीन है, किसी के अंदर पेप्राजीन है। ओके, ब्यूटायरोफिनोन, इसके अंदर haloperidol, ट्राइफ्लूपेरिडोल, ड्रॉपेरिडोल और haloperidol, ठीक है। थियोजेंथीन में कौन कौन आएगा? क्लोरप्रोथिक्सिन, फ्लूपेंथीजोल। अदर हेटेरोसाइक्लिक में लॉक्साथीन, पीमोजाइड। एटिपिकल एंटीसाइकोटिक में क्लोजापिन, ओलंजापिन और रेसरपिडोन। क्लियर है? तो ये नाम तो देखो याद करने पड़ेंगे, इसमें कोई और दूसरा ऑप्शन नहीं है। क्लियर है? चलें आगे। ओके, पहला ड्रग्स जो हमारे कोर्स में है, टोटल सेवन ड्रग्स हैं एंटीसाइकोटिक के अंदर। पहला ड्रग हमारे पास आता है क्लोरप्रो क्लोरप्रोज सॉरी chlorpromazine hydrochloride. स्टार लगा हुआ है, मतलब इसका केमिकल स्ट्रक्चर हमारे कोर्स में है। क्या कह रहा है? This medication is used to treat certain कुछ मेंटल एंड मूड डिसऑर्डर को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, सच एज सिजोफ्रेनिया। ये कुछ ऐसे कॉमन स्टार्टिंग की लाइन है, वो सब में लिख सकते हो, ठीक है ना। अभी देखोगे आगे, schizophrenia, psychotic disorder, manic phase of bipolar disorder, severe behavioural problem. देखो वही सारी बातें जो स्टार्टिंग मैंने शब्द दिखा दिए थे, मैंने इसलिए कहा अभी भी नहीं लिखा तो उन शब्दों को पहले लिख लो कि ये सारे शब्द बार बार आएंगे तो तुम लोग उसको इजीली हैंडल कर पाओगे। मैनियक मतलब पागलपन होता है, जो हद से ज्यादा, तादाद से ज्यादा पागलपन हो जाता है, ठीक है। Chlorpromazine helps you to think more clearly. अगर इस मेडिसिन को लोगे और तो हमको क्या सोचने समझने में हेल्प करता है ये। फील लेस नर्वस, नर्वसनेस कम आएगी, and take part in everyday life. यहां से तुम एक अंदाजा लगा सकते हो, देखो यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है फील लेस नर्वस। इमेजिन करो कभी ना कभी बहुत ज्यादा नर्वस हुए होगे, कैसा बॉडी रिएक्ट करती है, हाथ पैर कपने लगते हैं, अजीब सी हरकत होने लगती है ना। तो ये उस समय, लेकिन तुम क्या जैसे उस सिचुएशन से बाहर आए हमको पता चल गया अब हम ठीक हैं। लेकिन सोचो अगर वो जो कपने वाली सिचुएशन है, डर वाली फीलिंग है, बनी ही रह जाए, होगी ना हालत खराब। तो बस कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके साथ ये सिचुएशन बन के ही रह जाती है बॉडी के अंदर, वो लोग क्या होते हैं, डिजीज हो जाते हैं, वो लोग पेशेंट बन जाते हैं, फिर उनको लेना पड़ती है ये medicine. Chemical name and structure. तो देखो बच्चों ये जो है मेरे पास, हाँ आ, क्या नाम है इसका, क्लोरफिनोथायाजीन। ये जो मेरे पास ये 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 गोल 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 गोल, ये पूरा स्ट्रक्चर क्या है, फिनोथायाजीन। क्लियर हो गया? मैं इसको हटा देता हूं ताकि तुम लोग बाद में इसको नोट कर सको। ये पूरा स्ट्रक्चर क्या है, ये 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 क्या है, फिनोथायाजीन। इसमें एक क्या लगा हुआ है, क्लोरो लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है, क्लोरो लगा हुआ है। क्लियर है? मेरी जो main parent chain, parent chain समझते हो ना, मेन चेन जिससे नेमिंग करते हैं, ठीक है। मान लो यहां पर एक ग्रुप लगा हुआ है कोई Cl, तो ये मेरी पेरेंट चेन हो जाएगी ना, इसको क्या बोलूंगा, टू पे क्लोरो लगा हुआ है तो क्या पढ़ेंगे इसको, टू क्लोरो ब्यूटेन। याद आया कुछ? ठीक है, तो यहां पर इस बार मेरी पेरेंट चेन बच्चों देखो ये है one two and three. Parent chain कौन सी है? वन टू और थ्री। वन के ऊपर एक नाइट्रो लगा हुआ है, नाइट्रोजन लगा हुआ है, उसके साथ यहां पर मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है ना। तो वन पे क्या लगा हुआ है? मिथाइल। अब थ्री पे क्या लगा हुआ है? थ्री पे देखो क्या लगा हुआ है, फिनोथायाजीन। क्या लगा हुआ है? फिनोथायाजीन। लेकिन उस पे भी टू पर क्या लगा हुआ है? क्लोरो लगा हुआ है। तो इसीलिए थ्री पर फिनोथायाजीन लगा हुआ है, लेकिन उस फिनोथायाजीन में भी टू पर क्लोरो लगा हुआ है। और ये फिनोथायाजीन किस वाले पार्ट से इस चेन से जुड़ा हुआ है? टेन से। कौन से हिस्से से जुड़ा हुआ है? टेन से जुड़ा हुआ है, इसलिए यहाँ टेन आया और ये आगे क्या आ गया? आई, ठीक है ना। टू मिथाइल पढ़ते हैं ना हम लोग, टू मिथाइल फोर इथाइल, तो आइल वर्ड तो आएगा ही आएगा। तो ये आ गया मेरे पास मेन क्लोरो, ये आ गया मेरे पास मेन ग्रुप फिनोथायाजीन, दूसरे नंबर पे क्लोरो, ठीक है। किस नंबर से ये जुड़ा हुआ है इस चेन से, वो वाला नंबर। फिर ये वाला एन, एन पर दो मिथाइल है तो एन दो बार लिखा जाएगा, एन एन डाई मिथाइल। एक दो तीन, तीन जब कार्बन होते हैं तो क्या इस्तेमाल होता है? प्रोपेन। तो इस्तेमाल हुआ प्रोपेन वन पे अमीन, जो वन है ये, अगर ये एच थ्री ना होते C H three C H three तो एन एच टू होता, उसको हम अमीन बोलते। और साथ में यहां पर क्या रहता है? डॉट एच सी एल लिख दो, हाइड्रोक्लोराइड। तो ये मेरा बन गया chlorpromazine hydrochloride. क्लियर है नेमिंग? नेमिंग समझ में आ गई। मेन दिक्कत है नेमिंग में होती है, तो उसको मैं कोशिश कर रहा हूं समझाता हुआ चलूं, ठीक है ना। क्लियर है? चलते हैं आगे। Uses to treat schizophrenia, maniac depression यानी ना पागलपन आ जाता है, नॉइजिया, वॉमिटिंग में भी, एंजाइटी बिफोर सर्जरी, सर्जरी से पहले कुछ लोग एकदम ना वैसा होने लगते हैं, डिप्रेशन से आने लगता है कि अरे अब क्या होगा, अब क्या होगा, ठीक है। क्रोनिक हिकअप्स, हिचकी आती है ना, बहुत लंबे समय से हिचकी आ रही है, कुछ लोग देखा होगा, कुछ लोगों की हिचकियां रुकती ही नहीं है, ठीक है। एक्यूट इंटरमिटेंट पोरफायरिया, ठीक है ना, ये हमारे लिवर से प्रॉब्लम है। सिम्टम्स ऑफ टिटनस, टिटनस का अगर सिम्टम्स आ जाए तो उसको भी ट्रीट करने में ये हेल्प करता है। स्टेबिलिटी स्टोरेज की बात करें, it should be stored at room temperature, इसमें बताना नहीं, ये सब सीख चुके होगे इनमें क्या क्या लिखना है। फ्रीजिंग शुड बी अवॉइडेड, तो ये बातें तो नॉर्मल है। ये देखो यूजेस भी ना मैंने क्या बताया, स्टार्टिंग के वो छह सात शब्द पकड़ लो तो उनको यूजेस में डाल सकते हो, जरूरी नहीं है कि यही याद करो, क्योंकि एग्जाम में कोई एक आएगा तो उसमें उठा करके डाल दो आठ, आठ दस ड्रग, जो भी मतलब सॉरी ड्रग्स बोल रहा हूँ, जो भी छह सात यूज तुमने स्टार्टिंग में डिजीज पढ़ी थी उन सबको ठीक करने के लिए यूज में आएगा। बात समझ में आ रही है? तो जरूरी नहीं है कि इन्हीं को रटो बैठ के, जो स्टार्टिंग नाम से तीन चार उसके नाम पढ़ लिए, जब एग्जाम में आएगा तो एक आएगा, एक ही से चार नहीं आएंगे, किसी एक से एक आएगा, वो डाल दो उठा करके यूजेस में। स्टेबिलिटी स्टोरेज कॉमन ही होती है, बार बार पता चलता हूं मैं। फॉर्मुलेशन टैबलेट के रूप में और इंजेक्शन के रूप में बनाया जाता है। ब्रांड नेम की बात करें तो थोराजीन, थोराजीन, स्पेंस्यूल और ऑर्माजीन, इनके नाम से मार्केट में कॉमन ब्रांड्स क्या हैं, अवेलेबल हैं। क्लियर हो गया? चले next, haloperidol. Haloperidol is an, ये भी देखो स्टार लगा हुआ है, ठीक है ना, स्टार का मतलब समझ गए हो ना अब क्या है, इसका स्ट्रक्चर है अपने कोर्स में। Haloperidol is an antipsychotic agent, ये भी एंटीसाइकोटिक एजेंट, जाहिर सी बात है इतना जनरल लिख सकते हो कि एंटीसाइकोटिक एजेंट है, यूज किया जाता है साइजोफ्रेनिया में, कुछ और साइकोसिस किसी और भी पागलपन का चीज होती है उसमें भी इस्तेमाल करेंगे, as well as symptoms of agitation, irritability, delirium. Agitation बहुत जल्दी किसी को गुस्सा आ जा रहा है ना, एग्रेशन आ जा रहा है कि पता नहीं क्या करके बैठेंगे करके, वहां पे भी हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, यानी कि एंगर मैनेजमेंट कह सकते हैं। गुस्सा अगर किसी को बहुत ज़्यादा आता है तो उसको कंट्रोल करने के लिए भी डॉक्टर इसका इस्तेमाल करते हैं। इसका केमिकल नाम ना बच्चों बड़ा थोड़ा सा समझ लो जरा, ठीक है, अगर आईयूपीएसी आती है तो इजीली समझ जाओगे। यहां देखो कलर कुछ लेते हैं अलग सा, क्या ले लें, क्या ले लें, क्या ले लें, ये ले लें, चलो ये ले लेते हैं। देखो यहां से लेके यहां तक ये है मेरी parent chain, this is parent main chain, मेरी क्या हो गई मेन चेन, वन टू थ्री फोर। तो देखो इसीलिए नाम क्या पड़ा पेरेंट चेन का, ब्यूटेन, और एक पे क्या लगा हुआ है, वन लगा हुआ है, तो ब्यूटेन वन। क्लियर हो गया, ये होगी मेरी पेरेंट चेन। वन पे क्या लगा हुआ है, one two three four, four fluoro benzene, है ना, बेंजीन ना बोल करके हम लोग क्या बोलेंगे, फिनाइल, ठीक है। अब जरा बात समझना, इस पे आएंगे थोड़ा बाद पे, नाम कहां से स्टार्ट हुआ है, इसके फोर पर क्या लगा हुआ है, इसके फोर पर ये जो रिंग लगी हुई है डेट इज योर पिप्रीडीन, ये जो रिंग है दिस इज योर पिप्रीडीन, क्या है ये, पिप्रीडीन। इस पिप्रीडीन के भी फोर पर एक हाइड्रोक्सी लगा हुआ है और इसके फोर पर एक क्लोरोफिनाइल लगा हुआ है। This is what your four chlorophenyl, four chlorophenyl. बात समझ में आ रही है? ये पेरेंट चेन, इसके फोर पे पिप्रीडीन, इस पिप्रीडीन के भी फोर पर एक हाइड्रोक्सी लगा हुआ है और एक क्लोरोफिनाइल लगा हुआ है। तो देखो कहानी कहां से स्टार्ट होती है, फोर पर, ये रहा फोर, फिर इसके फोर पर, इसके फोर पर क्या लगा हुआ है, क्लोरोफिनाइल, इसके फोर पर क्या लगा हुआ है, क्लोरोफिनाइल, फिर इसी के ही फोर पर क्या लगा हुआ है, हाइड्रो-, हाइड्रोक्सी। हाइड्रोक्सी किसके लिए वर्ड इस्तेमाल हुआ, OH के लिए, और फिर ये पूरा क्या है, पिप्रीडीन। समझ में आ रहा है? ये खुद पिप्रीडीन किससे जुड़ा हुआ है, पोजीशन नंबर वन से जुड़ा हुआ है, तो वन और आगे आई। नेमिंग समझ में आ रही है? ठीक है। अब आ जाते हैं इस तरफ, वन पे क्या लगा हुआ है, फोर पे fluoro, this is your four fluorophenyl, फोर फ्लोरोफिनाइल। क्लियर है? <laughs> नाम समझ में आ रहा है? ठीक है। <laughs> थोड़ा सा लर्निंग है, है ना। सोचो पता नहीं क्या हो गया ना, सो, सोचो इंडिया मतलब ऐसे इमेजिन करो कि बच्चों के ऐसे नाम रखे जाने लगे, कितना मजा आएगा ना। पिप्रिडीन, फ्लोरोफिनाइल और फ्लोरोफिनाइल इधर आ जा। <laughs> चलो आ जाओ इधर पे। तो ये नाम है थोड़ा सा, <laughs> इसको देख के हंसी आती है ना, ऐसे कोई पता नहीं क्या चीज़ है करके। तो नाम को थोड़ा सा प्रैक्टिस करनी है और कुछ नहीं है। क्लियर है? चलते हैं आगे। यूजेस। तो मैं दिखाई दे रहा हूं, लाइट चली गई है, मैं एक बार देख लूं बोर्ड विजिबल है या नहीं है। चलो मेरे ख्याल से बोर्ड विजिबल है, मैं लेक्चर कंटिन्यू कर दे रहा हूं। मेरी शक्ल शायद थोड़ी सी काली आ रही होगी, फर्क नहीं पड़ता, ये दिखना चाहिए, बोर्ड दिख रहा होगा, ठीक है ना। तो लाइट चली गई है, एक ही लाइट है यहाँ पे अवेलेबल इस समय। क्लियर है? तो लाइट चली गई है, मेरा फेस काला आ रहा होगा, बोर्ड क्लियर आ रहा होगा। चलो आगे चलते हैं। यूजेस की बात करें, it is use to treat acute साइकोसिस, aggression गुस्सा, acute delirium, uncontrollable behaviour disorder in children and adult. जो बिहेवियर को कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, बच्चे बड़े जिद्दी टाइप के हो जाते हैं और क्या हो रहा है, उनके बिहेवियर को कंट्रोल करना बड़ा ही मुश्किल हो जा रहा है। Alcohol and opioid withdrawal symptom, जब अल्कोहल छोड़ने की कोशिश करता है कोई तो अजीब टाइप का बिहेवियर करने लगता है ना। मैंने बताया था कल, ड्रग्स छोड़ो तो हाथ पैर दर्द होगा, ऐंठन होगी, ऐसा लगेगा पता नहीं क्या होने जा रहा है। उस टाइम को मतलब उस चीज को कंट्रोल करने के लिए भी हम लोग इस ड्रग्स का सहारा लेते हैं। स्टेबिलिटी स्टोरेज की बात करें, it should be stored at temperature 20 से 25, it should be protected from light, it should be should not be refrigerated. इसको हमें जमाना नहीं है, जम जाएगा तो खराब हो जाएगा। क्लियर है? चलें आगे। फॉर्मुलेशन की बात करें तो टैबलेट और इंजेक्शन के रूप में अवेलेबल है। ब्रांड नेम्स की बात करें तो हेल्डॉल, पेरिडॉल और हेलोपेरिडॉल, ठीक है, हेल्डॉल, पेरिडॉल और हेलोपेरिडॉल के नाम से ये मार्केट में अवेलेबल है। क्लियर हो गया? ओके। थर्ड वन रेस्पेरिडोन, क्या है? रिस्पेरिडोन, ठीक है, या राइस्पेरिडोन अलग नाम है, ऐसे सही प्रोनाउंसिएशन रहेगा रिस्पेरिडोन। क्या होता है ये? Use to treat symptom of schizophrenia. मैंने कहा ना, देखो इतना लंबा चौड़ा लिखने की जरूरत नहीं है, कोई दो चार शब्दों में पकड़ लो। Mental illness that causes disturbed unusual thinking, disturb मतलब जो डिस्टर्ब हो रखा है, थिंकिंग ठीक नहीं है। Loss of interest in life, life में इंटरेस्ट ही नहीं है, सोच रहा है यार क्या करूंगा जीके में, जब ऐसी थिंकिंग आने लगे, स्ट्रॉन्ग और इनअप्रोप्रिएट, इनअप्रोप्रिएट इमोशंस, बहुत तगड़े इमोशन आ रहे हैं किसी के लिए, मतलब बस चले जाना चाह रहे हैं, मतलब वगैरह वगैरह इस टाइप से ना बड़े इमोशंस आ रहे हैं। इन एडल्ट्स और टीनेजर, चाहे वो बड़े में आए या बच्चे में आए, उसको ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। It is use to treat, थोड़ा सा क्या हो गया है, it is use to treat episodes of mania. पागलपन चढ़ता है कहीं ना, अचानक से पता चला काम करते हुए एकदम पगला गया, कुछ काम करने लगा, फिर शांत हो गया, फिर कुछ एकदम से हाइपर होकर अपना कुछ काम करने, गालियां देने लगा, कुछ करने लगा। तो एपिसोड्स ऑफ मैनिया, पागलपन के क्या होते हैं, एपिसोड्स आते हैं जिसमें हम फ्रेंजीड, एबनॉर्मली एक्साइटेड, बिना वजह एक्साइट हो जाएंगे, कुछ भी काम करने लगेंगे, और इरिटेटेड मूड, चिड़चिड़ापन रहता है हमेशा, कुछ भी मतलब बड़े अच्छा खासा है आदमी, कुछ बोल दो चिड़चिड़ा जाएगा, है ना, ठीक है। और मिक्स्ड एपिसोड, ठीक है। तो ये देखो, ये सारी कहानी थोड़ी समझाई है मैंने, याद कर सको तो अच्छी बात है, वरना एक कॉमन लिख सकते हो कि रिस्पेरिडोन भी वही सारी चीजें ठीक करेगा जो बाकी ड्रग्स करते हैं एक तरह से। थोड़ी सी लैंग्वेज चाहो तो लिख सकते हो, अदरवाइज इसको छोड़ सकते हो। मैं समझा देता हूँ इसको क्या क्या चीजें। Symptoms of mania and depression that happens together, पागलपन और डिप्रेशन एकदम एक्साइट फिर एकदम लो, ठीक है। In adults and teenagers and children 10 year of age and older with bipolar, bipolar disorder होगा तो भी, ठीक है ना। The disease that causes, uh, that causes episodes of depression, episodes of mania and other abnormal mood. तो ये देखो घूम फिर के एक तरह से बता रहा है, चाहे 13 साल का बच्चा हो, चाहे 10 साल का बच्चा हो, चाहे कोई एडल्ट हो, अगर उनके अंदर ये सारे सिम्टम्स पाए जाएंगे तो हम इस दवा का इस्तेमाल करेंगे। क्लियर है? केमिकल नेम, ठीक है, इसका भी नाम देखते हैं बच्चों, थोड़ा सा आ गया ये। ओके, केमिकल नेम और स्ट्रक्चर की बात की बात करें तो देखो यहां पर क्या है हमारे पास, यहां पर ये है पेरेंट ग्रुप। क्या है ये? पेरेंट ग्रुप, जिसको हम लोग कहते हैं पायरिमिडीन। क्या कहते हैं हम लोग इसको? पायरिमिडीन। लाइट आ गई है, मेरी शक्ल दिखने लगी होगी। ओके ठीक है, तो अब लाइट आ चुकी है, सब चीजें क्लियर क्लियर हो रही हैं। तो मैं बताता हूं फिर से, वही पहले की तरह इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा मैं, ठीक है। Chemical name and structure risperidone का, सॉरी हाँ, तो देखो ये मेरे पास क्या है, पेरेंट ग्रुप। ये क्या है, पेरेंट ग्रुप। इसकी नेमिंग यहां से स्टार्ट होती है 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ठीक है ना। और 4 पे क्या लगा हुआ है, कीटोन लगा हुआ है, तो 4 पे 1 लगा हुआ है, और पायरिमिडीन, ये पूरा क्या स्ट्रक्चर है, पायरिमिडीन स्ट्रक्चर आ गया, ठीक है। अब देखो यहां से चेन निकली, 1 और 2, 2 पे क्या लगा हुआ है, क्या था ये, पिप्रिडीन। क्या था ये 2 पर, पिप्रिडीन। अब जरा गौर से समझना बात को, इस पिप्रिडीन के 4 पर ये जो पूरा है, मैं इसको दिखाता हूं थोड़ा सा, हम्म, ये जो पूरा ग्रुप है, इस एफ को अगर मैं हटा दूं, तो ये जो पूरा ग्रुप है ये है बेंजोक्साजोल। ये जो ग्रुप है मेरे पास ये क्या है, बेंज आइसोक्सोजोल, ठीक है ना। ये ग्रुप ये रहा, इस पे लगा हुआ छठे पे फ्लोरीन लगा हुआ है। तो देखो जरा, चलते हैं तीसरे नंबर के दूसरे पर, तीसरे पर, तीसरे नंबर के तीसरे पे क्या लगा हुआ है, ये दो लगा हुआ है, एक और दो, इसके दूसरे पर, इस पे दूसरे पर, इस ग्रुप के चौथे पर। बात समझ में आ रही है? फिर से समझो, देखो ब्रांचिंग कहां से स्टार्ट हो रही है, ब्रांचिंग कहां से स्टार्ट हो रही है, ये पेरेंट चेन। तीसरे पर, आहा लाइट चली गई, मैं दिख रहा हूं, ठीक है। देखो ये तीसरा, तीसरे के दूसरे पर ये दूसरा आ गया, दूसरे पे लगा हुआ है ये वाला ग्रुप, इसके चौथे नंबर पे, इसके चौथे नंबर पे क्या लगा हुआ है, ठीक है ना, ये लगा हुआ है। और इस पे छठे नंबर पे क्या लगा हुआ है, फ्लोरो, छठे नंबर पे क्या लगा हुआ है, फ्लोरो। अब देखो ये जो है ना आइसॉक्स, आइसॉक्स, ये ऑक्साजोल, ये क्या है, ऑक्साजोल, ये ऑक्साजोल एनओ, ये जो एनओ है ना ऑक्साजोल, ये किस पे लगा हुआ है, वन और टू पर है, ये वन और टू पे लगा हुआ है। जब नंबरिंग कर रहे हैं हम लोग तो वन टू पे आया, हो सकता है ये पलट के लगा होता तो ये किसी और नंबर पे आता, तो ये नंबरिंग पे वन और टू पे आ रहा है। तो फ्लोरो वन टू पे क्या लगा हुआ है, बेंज आइसॉक्साजोल, और थ्री से जुड़ा हुआ है, ये किससे जुड़ा हुआ है, थ्री से थ्री आइल। यहां तक बात क्लियर हुई, आगे चलते हैं, ठीक है। वन पे, इसके वन पे क्या लगा हुआ है, ये जो वन है, टू के वन पर क्या लगा हुआ है, ये पिप्रिडीन ग्रुप लगा हुआ है, this is your piperidine group, ठीक है। फिर टू पर क्या है, पिप्री, आ, ठीक है, ये पूरा ग्रुप क्या था, इथाइल हो गया। थ्री पर ये क्या है, वन और टू, ये क्या हो गया, ethyl, this is ethyl piperidine, ठीक है, बेंजॉक्साजोल, ठीक है, ये हो गया मेरा कवर। अब बाहर आते हैं निकल के, टू पर क्या लगा हुआ है, मिथाइल लगा हुआ है, सी एच थ्री। टू पर क्या लगा हुआ है, मिथाइल लगा हुआ है। यहाँ पर एक डैश होना चाहिए था, वो डैश नहीं है, कोई बात नहीं। Okay, six seven eight nine. Actually reality ये है कि यहाँ पर जो ये जो ग्रुप है ना, एक्चुअली इसको थोड़ा सा मैं अलग करता हूँ, ये इस टाइप से एक ग्रुप होता है, ये ग्रुप आकर के ऐसे क्या होता है, इसके साथ मर्ज हो जाता है, ठीक है ना। तो होता क्या है, ये डबल बॉन्ड बाद में हट जाते हैं, इनका हाइड्रोजनेशन हो जाता है, हाइड्रोजन ऐड हो जाता है, ठीक है। तो सिक्स सेवन एट नाइन इन पे क्या लगेगा, हाइड्रोजन, तो टेट्राहाइड्रोपायरिडो, ठीक है ना। क्या ग्रुप हो गया, पिप्रिड, ये ग्रुप क्या था मेरा, पिप्रिडीन था, तो क्या हो गया यहां से पिप्रिडीन से वर्ड बना पायरिडो, ठीक है। देन पायरिमिडीन, ये जो पूरा ग्रुप है मेरे पास, ये वाला मैं इसे रब कर दूंगा, दिखा देता हूं मैं तुम लोगों को। हम्म, हम्म।
चलो देखते हैं दिखता है कि नहीं। दिस, ठीक है ना, दिस इज योर पायरिमिडीन, और फोर पे क्या लगा हुआ है, कीटोन लगा हुआ है। तो इस तरीके से इसकी क्या आएगी तुम्हारी, ये नेमिंग आएगी। ये थोड़ा सा बच्चों इस तरह से स्ट्रक्चर लिख करके ना, तोड़ तोड़ के जो नाम है यहाँ पिपरिडीन पायरिमिडीन ये लिख लेना, इससे लर्न करना आसान हो जाएगा। अदरवाइज कितना रटोगे, बहुत सारा स्ट्रक्चर है। क्लियर है, चलें आगे। ओके, यूज की बात करें तो treat schizophrenia, mood disorder, depression, bipolar disorder. Stability should be stored at room temperature, ठीक है ना, कहाँ स्टोर करना चाहिए, room temperature, and away from light and moisture. Light और मॉइस्चर से इसको हमें अलग रखना है। Liquid preparation should not be refrigerated, जो पानी वाले प्रिपरेशन होते हैं उनको हमें फ्रीज नहीं करना है। इतनी सी बात है। फॉर्मुलेशन की बात करें तो टैबलेट और ओरल सॉल्यूशन के रूप में पाया जाता है। ब्रांड्स के नाम करें तो रिस्पेरिडल और परसेरिस के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। अब नहीं आगे, ठीक है ना। तो ये था मेरा आज का लेक्चर, ठीक है। इस लेक्चर को तुम लोगों को देखना है। अब तुम लोगों को एक बात समझ में आ गई होगी, जो मेन दिक्कत है वो कहां पर है, केमिकल स्ट्रक्चर और नेम में है। तो धीरे धीरे सबके लिखते चलो। बात बाकी एक मेन हेडिंग पकड़ लो, जैसे एनेस्थीसिया था, ये तुम्हारा क्या है, एंटीसाइकोटिक है, उसके तीन चार वर्ड पकड़ लो, यूजेस में इजीली डाल सकते हो उसको। समझ में आ रहा होगा ना, वो स्टार्टिंग में आठ दस वर्ड पकड़ लिए, अच्छा इसका मतलब ये यूजेस में उसको हम इजीली लिख सकते हैं। क्लियर है, सारा दिखाई दे रहा है? <laughs> चलो, लाइट का थोड़ा सा आज प्रॉब्लम हो गई है, आज बारिश भी हो रही है यहाँ पर, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूं सारे लेक्चर्स प्रॉपर पढ़ रहे होगे, मेरे को रिस्पॉन्स दिख रहा है, काफी सारे बच्चे लगातार पढ़ रहे हैं, ये बहुत ही खुशी की बात है, ठीक है, कि मैं किसी तरह किसी तरीके से उनकी हेल्प कर पा रहा हूं। तो एक ही चीज बस याद रखनी है और वो है रिवाइज करना है और पढ़ते चले जाना है और लिख कर जरूर प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। क्या करना है, रिवाइज करोगे और लिख के प्रैक्टिस करोगे। क्लियर? All the best.